नमस्कार, मैं हूँ विदूशी और आप देख रहे हैं चकाचक एक्सप्रेस आज हम बात करने वाले हैं नीदा जी सुभास चंद्र बोस के बारे में नीदा जी सुभास चंद्र बोस का संपूर्ण जीवन अजब गजब कार नामों से भरा हुआ है एक बुद्धिमान चात्र जिसमें उस वक्त की सबसे कठिन परिक्षा सिविल सेवा उत्तीन की लेकिन अफसर शाही छोड़कर खुद को देश सेवा में समर्पित कर दिया जन्द से लेकर मित्यू तक सुभास चंद्र बोस की जीवन के हर हिस्से रोचकता से भरे हुए हैं ऐसा ही रोचक पहलू उनकी प्रेम विवा से भी जुड़ा हुआ है नीता जी ने एमिली शेंकिल से प्रेम विवा किया था कहा जाता है कि 1934 में जब सुभास चंद्र बोस अपना इलाज कराने के लिए आस्ट्रिया गए हुए थे उसी दोरान उन्हें अपनी जीननी लिखने का विचार आया जिसके लिए उन्होंने एक टाइपिस्ट की खोच शुरू की टाइपिस्ट की खोच करने के लिए नेता जी के आस्ट्रिया स्थित एक फ्रेंड ने उनकी मुलाकात एमिली शेंकिल से कराई जो धीरे धीरे पहले उनकी फ्रेंड बनी और बाद में प्रेमी का कुछी समय बाद 1937 में दोनों ने इस रिष्टे को शादी के पवित्र बंधन में बदल दिया इसके बाद 39 नवंबर 1942 में वियना में एमिली ने एक बेटी को जन्म दिया जिसका नाम नेता जी ने अनीता बोस रखा रोचक बात ये है कि शेंकल ने कभी भी बोस की पत्नी होने की पहचान उजागन नहीं की वो अपनी बेटी अनीता के साथ आस्ट्रिया में अलग ही रहती थी और जीवी का के लिए एक तार घर में काम करती थी लंबे समय बाद अनीता ने मीडिया से कहा था कि उनकी मा को भी बोस की मोत की खबर आम लोगों की तरह रेडियो से ही मिली जब अगस्त 1945 में नीता जी के विमान धुरगटना में मारे जाने की खबर आई उस वक्त अनीता बहुत छोटी थी कहा जाता है कि विमान धुरगटना से पहले सुभाश अपनी बेटी को देखने आये थे तब ही उन्होंने अपनी बेटी का नाम अनीता रखा था इस वक्त अनीता बोस फॉफ एक जर्मन अर्थ शास्त्री है वो ऑक्सबर्ग युनिवर्स्टी में प्रोफेसर रह चुकी है और वो अपने पती प्रो मार्टिन फॉफ के साथ उनकी जर्मन सोशल डेमोक्रेटिक पार्टी में सक्रिये रहती है और ऐसे ही रोचक जानकारियों के लिए जुड़े रहिए चकाचक एक्सप्रेस के साथ और अगर आपने अभी तक ये हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी सी कीजिए चकाचक एक्सप्रेस